तो आज हम चैनल में जो वीडियो के थ्रू ए लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Adelaide United versus Sydney FC के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो एडिलेड यूनाइटेड और सिडनी एफसी के बीच ये मैच एडिलेड यूनाइटेड के होम ग्राउंड में आज दिन में 2:40 पीएम पे खेला जाएगा। अब ये जो दो क्लब्स हैं फिलहाल ये ए लीग में है, टॉप फोर में। तो आप देखेंगे सिडनी एफसी टॉप टू में यानी कि सेकंड पोजीशन में, एडिलेड फोर्थ पोजीशन में। अब यहाँ पे जो सिडनी एफसी का मेन ऑब्जेक्टिव होगा वो होगा कैसे भी नंबर टू पोजीशन में फिनिश किया जाए। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा फॉर्मेट बताता हूँ ए लीग का। ए लीग में क्या होता है, ट्वेल्व टीम्स होती है जिसमें से कि छः टीम्स प्ले ऑफ में जाती है, यानी कि जो टॉप छः टेबल में फिनिश करती है वो प्ले ऑफ में जाएगी और उसमें से भी जो टॉप टू होगी वो डायरेक्ट सेमीफाइनल में एंट्री मिल जाएगी ए लीग के। लेकिन जो थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ क्लब है इनके बीच एक प्ले ऑफ मैच होगा और इनमें से कोई दो क्लब जो निकलेगा वो दोनों इन दो क्लब्स यानी कि टॉप टू क्लब से सेमीफाइनल में फाइट करेगा और उसके बाद सेमीफाइनल का विनर फाइनल खेलेगा, फिर जो फाइनल जीता वो होगा ए लीग का चैंपियन। तो ये सिंपल सा फॉर्मेट है। तो फिलहाल सिडनी एफसी का मेन ऑब्जेक्टिव यही है, अभी सेकंड पोजीशन में इसी में बने रहे। 24 उनके मैचेस हैं, दो मैचेस और बचे हैं दोनों ही क्लब्स के। 33 डिसेंट गोल स्कोर किए और उनका जो डिफेंस है वो बेस्ट इन द लीग है, सिर्फ 22 गोल कंसीड किए, 41 उनके पॉइंट है। अगर आज वो जीतते हैं तो ऑलमोस्ट उनकी टॉप फोर जो प्लेस है वो सिक्योर हो जाएगी, 44 उनके पॉइंट हो जाएंगे। फिर जो उनके अपोनेंट है क्लोज राइवल्स, उनके लिए बहुत मुश्किल होगा उनको सरपास करना। एडिलेड यूनाइटेड का फिलहाल के लिए मेन मोटिव यही होगा टॉप सिक्स के अंदर बने रहना, इससे नीचे वो यहाँ पे स्लिप अप नहीं कर सकते क्योंकि उनको भी प्ले ऑफ खेलना है और उनको भी यहाँ पे लीग जीतना है। तो इस वजह से एडिलेड के डिसेंट 36 गोल है इस सीजन, सिडनी से तीन गोल ज़्यादा है, लेकिन उनका जो डिफेंस है आप देखेंगे वो सिडनी के कंपैरिजन में काफ़ी ख़राब है। 35 उन्होंने गोल कंसीड भी किए हैं, 38 उनके पॉइंट है। तो एडिलेड को भी एक पॉजिटिव रिजल्ट चाहिए। अगर यहाँ पे ड्रॉ होता है एडिलेड के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट होगा, विक्ट्री बहुत अच्छा रिजल्ट होगी। लेकिन अगर हारते हैं तो वहाँ पे उनको मैकार्थर हो गई, ब्रिस्बेन रोर हो गई, वेलिंगटन फिनिक्स जैसे क्लब कैच कर सकते हैं। तो उनके लिए भी मस्ट विन मैच है, सिडनी एफसी के लिए भी मस्ट विन मैच होने वाला है। अब हम देखते हैं रिसेंट फॉर्म। एडिलेड यूनाइटेड की काफ़ी अप एंड डाउन सी रिसेंट फॉर्म चल रही है। एक जीरो ब्रिस्बेन रोर से जीते, उसके बाद दो एक पर्थ ग्लोरी से हारे, पिछला मैच फिर एक जीरो मेलबर्न विक्ट्री से जीते हैं। यानी कि लास्ट तीन मैचेस में दो नैरो विक्ट्रीज हैं, उसके अलावा एक लॉस है। तो अप एंड डाउन सी फॉर्म है, कंसिस्टेंट एडिलेड पूरे सीजन नहीं रही है। सिडनी एफसी की रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी है, लास्ट तीनों मैचेस जीते हैं, एक जीरो वेस्टर्न यूनाइटेड, दो जीरो मेलबर्न विक्ट्री, एक जीरो वेस्टर्न सिडनी वंडर्स, और तीनों ही मैचेस में यहाँ पे आप देखेंगे सिडनी एफसी की क्लीन शीट है। तो ये बहुत अच्छे साइंस है, सिडनी एफसी की रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी है। और आज के मैच में भी सिडनी एफसी फेवरेट्स है ऑन पेपर भी और रिसेंट फॉर्म वाइज भी, और क्लीन शीट का भी उनका बहुत अच्छा चांस है। तो हम डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आ जाते हैं। तो ये वो वाला वो वाला मैच है जहाँ पे हम स्ट्रॉन्ग सिडनी साइड के मैक्सिमम प्लेयर्स पिक करेंगे, मे बी सिक्स या सेवन, और जो वीक साइड है उनके फोर या फाइव प्लेयर्स ही हम पिक करेंगे। यानी कि ऑन पेपर जो वीक है एडिलेड यूनाइटेड। तो पहले सिडनी की बात कर लेते हैं, रेड माइन इनके गोलकीपर होने वाले हैं। अब जनरली जो सिडनी के गोलकीपर है काफ़ी अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें देते हैं, तो फिलहाल के लिए गोलकीपिंग सिलेक्शन में मैं फिफ्टी फिफ्टी हूँ, श्योर नहीं हूँ, तो गोलकीपर जो भी मेरा होगा वो आपको Telegram में पता चल जाएगा। अब सिडनी के जो है क्लीन शीट के अच्छा चांस है, तो उनके चारों डिफेंडर्स उस केस में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। फोर थ्री की स्ट्रेटेजी आपके लिए इस मैच में अच्छी हो सकती है, यानी कि चार डिफेंडर्स उनके और तीन अटैकर्स, नहीं तो आप थ्री फोर की स्ट्रेटेजी के साथ भी जा सकते हैं, तीन सिडनी डिफेंडर्स और चार अटैकर्स। लेकिन मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा मिनिमम तीन डिफेंडर्स सिडनी के जरूर ले जाइए, नहीं तो आप चारों भी पिक कर सकते हैं। अगर आप चारों ले आते तो ग्रांट, मैकगोवन, विल्किंसन और किंग चारों अच्छे ऑप्शन होंगे। इनमें से कोई तीन ले आने तो मेरी टॉप टू पिक्स इनके फुल बैक्स रहेंगे, ग्रांट और किंग। ये दोनों के ऑफेंसिव डिफेंसिव नंबर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, टैकलिंग, इंटरसेप्शन, पासिंग। इसके अलावा ऑफेंसिव स्टेट भी अच्छे हैं, जिसमें किंग के दो असिस्ट हैं, इसके अलावा ग्रांट के भी अच्छे हैं। इसके अलावा आप थर्ड पिक मैकगोवन या विल्किंसन में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। इन केस अगर आपको चारों ले आने फिर ये दोनों को पिक कीजिए। तो मैकगोवन विल्किंसन में प्रॉपर लक पे डिपेंड करता है, क्योंकि दोनों एक्सपीरियंस प्लेयर है, दोनों की पासिंग एबिलिटी अच्छी है। हालांकि विल्किंसन के इस सीजन के स्टेट थोड़े ज़्यादा अच्छे हैं, दो गोल एक असिस्ट है, लेकिन मैकगोवन भी ऑलमोस्ट अच्छे प्लेयर है। अब ब्रैटन और रेटरे दो डिफेंसिव मिडफील्डर है, Rattray proper defensive minded player है, तो जीएल में एक नैरो स्कोर लाइन वाली टीम में अच्छे पिक होंगे, फिलहाल के लिए इग्नोर करूंगा। लेकिन ब्रैटन एक ऐसे प्लेयर हैं जो आपको हर मैच में बीस से पच्चीस पॉइंट देंगे ही देंगे, क्योंकि ये पासिंग अच्छी है इनकी, टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट देते हैं, सारे कॉर्नर किक, सारी फ्री किक्स लेते हैं, जिससे चांसेस क्रिएट और असिस्ट का चांस बढ़ जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे एक गोल तीन असिस्ट है, हालांकि ओपन प्ले से गोल नहीं मारते, लेकिन ओवरऑल ब्रैटन बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, डेफिनेटली आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। बीस पच्चीस मिनिमम पॉइंट आपको देंगे ही देंगे। अब निनकोविच और बारबा रूसेस दो वाइट प्लेयर है। बारबा रूसेस इनके इस सीजन के मोस्ट इनफॉर्म प्लेयर है, बोबो के साथ सात गोल तीन असिस्ट है, लगभग हर मैच में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन देते ही है अटैकिंग वाइज, तो most important player Barbarouses must pick रहेंगे और एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन भी आपके लिए हो सकते हैं। निनकोविच के लास्ट दो मैचेस से फॉर्म अच्छी है, लास्ट दो मैचेस में दो असिस्ट हैं, चार गोल तीन असिस्ट इस सीजन है। हालांकि उतना ज़्यादा प्रोफाइल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग सीजन नहीं जा रहा, फिर भी एक अच्छे प्लेयर है, डेफिनेटली आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। लफोंड्रा और बोबो के बारे में कहना चाहूँगा, बोबो बारबारूसेस के साथ इनके मोस्ट इनफॉर्म प्लेयर है, दस गोल है पूरे सीजन, इनके टॉप गोल स्कोरर है, हेडिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। ड्रीम इलेवन में आपको डी रोजेरियो डी सिल्वा नाम से प्लेयर मिलेगा और इनको भी आप अच्छा कैप्टनसी ऑप्शन कंसीडर कर सकते हैं। लास्ट दो मैचेस में दो गोल इनके भी हैं, तो बोबो मस्ट पिक रहेंगे, बारबारूसेस मस्ट पिक रहेंगे, ग्रांट किंग मस्ट पिक रहेंगे। अब बताता हूँ लफोंड्रा के बारे में। एडम लफोंड्रा ए लीग नहीं, एडम लफोंड्रा को बनाए एक तरीके से देखा जाए, पहले इंग्लिश लीग में खेलते थे, उतने ज़्यादा हाइप नहीं थी इनके नाम की, लेकिन ए लीग में जेमी मैकलारेन के स्टैंडर्ड के प्लेयर थे। लास्ट सीजन बीस गोल एक असिस्ट इन्होंने किए थे जेमी मैकलारेन के साथ, टॉप टू गोल स्कोरर्स में थे। हालांकि इस सीजन ये आपको याद होगा, उसके बाद ये मुंबई सिटी एफसी चले गए थे, आईएसएल में खेले, यहाँ इन्होंने 11 गोल मारे। उसके बाद जब से वापसी करी है तीन मैचेस खेले हैं जिसमें सिर्फ एक गोल है, वो भी पेनल्टी में। तो थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म लग रहे हैं, लेकिन बहुत बड़ा प्लेयर है। लफोंड्रा ऐसा प्लेयर है, सर्विस अच्छी मिली तो इवन हैट्रिक भी स्कोर कर सकता है। फिलहाल के लिए इनका सिलेक्शन कम है और फॉरवर्ड सेक्शन में हमारे पास इनसे अच्छे इनफॉर्म प्लेयर्स मौजूद, लेकिन डेफिनेटली आप लफोंड्रा पे पंट ले सकते हैं। अगर दिन हुआ तो सीरियसली दो या तीन गोल इजीली स्कोर कर देंगे। लेकिन लास्ट दो तीन मैचेस में ये पूरा मैच अभी तक इन्होंने स्टार्ट नहीं किया। एक मैच में सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट में सब्सिट्यूट हुए हैं, एक मैच में एज अ सब्सिट्यूट आके गोल मारा है पेनाल्टी में, एक मैच में एट्टी मिनट बाद सब्सिट्यूट हो गए। तो यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं लफोंड्रा को लीव कर रहा हूँ, लेकिन बहुत बड़ा प्लेयर है, हो सकता है मैं अपनी टीम में इनको फाइनल टीम में आते आते रिस्क लेके कैप्टन भी ट्राई कर लूँ। तो इतना बड़ा ये प्लेयर है, तो फिलहाल मेरी फाइनल टीम का आपको वेट करना है जो कि Telegram में मिलेगी, इसलिए फिलहाल के लिए लफोंड्रा फिफ्टी फिफ्टी है। तो बहुत बड़ा प्लेयर है एडम लफोंड्रा, आपको याद रखना है। जीएल खेल ले तो आप डेफिनेटली सिडनी एफसी फेवर वाली टीम में इनको कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। अगर इनकेस ये स्टार्ट नहीं करते तब हमारे लिए थोड़ी प्रॉब्लम ईजी हो जाएगी, फिर उस केस में हम इनको वैसे ही पिक नहीं करेंगे, तो इनके प्लेस में कोई और स्टार्ट कर सकता है, जैसे ट्रेंट बुहागिर हो गए, तो ये कुछ प्लेयर डिसेंट ऑप्शन आपके लिए साबित हो सकते हैं। तो ये कुछ सिडनी एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी। ऑलमोस्ट सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में मैंने एक्सप्लेन कर दिया। ये कुछ स्टेट है, इनमें से कोई और प्लेयर खेलता है तो आप ये स्टेट देख के उसको अपनी टीम में पिक या इग्नोर कर सकते हैं। अपोनेंट की बात करते हैं, उससे पहले आप मेरे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो काफ़ी कुछ आप मिस कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मारेंगे, टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। आज रात को एक बहुत बड़ा ucl फाइनल है, उस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम मैं यही पोस्ट करूँगा, चेल्सी मैनचेस्टर सिटी का। इसके अलावा ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम यही कवर करते हैं, यूरोज आ रहे हैं, सारे मैचेस हम यही कवर करने वाले हैं। तो डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक है, जरूर जुड़ जाइए। एडिलेड की बात करते हैं, इनका recent form up and down सी रही है, लेकिन डिफेंसिव वाइज अच्छा करा इन्होंने भी। डेलिनाव इनके गोलकीपर होने वाले हैं, फिलहाल के लिए गोलकीपिंग सेक्शन है फिफ्टी फिफ्टी, तो गोलकीपर आपको जो भी मेरा होगा Telegram में पता चल जाएगा। चार इनके डिफेंडर से स्ट्रेन, एलसी, तिमोथी और कीटो। वैसे इनके भी क्लीन शीट का डिसेंट चांस है, लेकिन मेरे को लग रहा है यहाँ पे क्लीन शीट का ज़्यादा चांस सिडनी की है, तो उस केस में हम एडिलेड के मैक्सिमम डिफेंडर्स पिक नहीं कर पाएंगे। मे बी हम एक डिफेंडर या दो, ज़्यादा से ज़्यादा दो डिफेंडर्स पिक करें, तो इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस स्ट्रेन रहेंगे। राइट बैक इनके ऑफेंसिव डिफेंसिव नंबर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, टैकलिंग लगभग हर मैच में दो तीन टैकल्स करती हैं, तो स्ट्रेन इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आप कीटो और एलसी को पिक कर सकते हैं। कवाली और जुआंडे और डीआरईगो इनको तीन सेंट्रल मिडफील्डर है। जुआंडे प्रॉपर डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है, आपको याद होगा अभी आईएसएल में भी कुछ दो तीन मैचेस खेलने के लिए आए थे, लेकिन कुछ ज़्यादा खास इन्होंने किया नहीं है, तो फिलहाल ये जीएल पिक होंगे, एसएल में करेंगे। कवाली और डीआरईगो के टैकलिंग इंटरसेप्शन के काफ़ी स्टैट जो है काफ़ी अच्छे हैं, तो इन दोनों में से किसी एक को या दोनों को आप कंसीडर कर सकते हैं। किसी एक को चूज़ करना हो, मैं कवालियों के साथ जाऊँगा।
रिसेंट फॉर्म अच्छी है, लास्ट तीन मैचेस में दो असिस्ट है कवालियो के, तो कवालियो के रिसेंट फॉर्म वाइज इनको चूज़ कर रहा हूँ। लेकिन डी अरिगो कुछ कुछ कॉर्नर फ्री किक शेयर करते हैं गुडविन के साथ, तो ये भी डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। हालोरन, यंगी और गुडविन इनके तीन फॉरवर्ड है, जिसमें इनका जो बेस्ट प्लेयर है साइड का वो गुडविन है, मस्ट पिक रहेंगे। सात गोल पाँच असिस्ट हैं और पेनाल्टीज में भी यही है, कॉर्नर किक फ्री किक भी यही शेयर करते हैं डी अरिगो के साथ। तो गुडविन रिसेंट फॉर्म भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लास्ट तीन मैचेस में दो गोल है, तो गुडविन फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, मस्ट पिक रहेंगे। हालोरान एक और अच्छे प्लेयर मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, सिलेक्शन भी हाई है, चार गोल चार असिस्ट है, तो गोल असिस्ट करने में केपेबल है, हालोरान भी मस्ट पिक रहेंगे। अब यंगी को आप पिक नहीं कर पाएंगे क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास फॉरवर्ड सेक्शन में तीन बेस्ट प्लेयर्स अवेलेबल हैं, तो उस केस में यंगी जो फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है इनको ड्रॉप करना पड़ेगा। लेकिन अच्छे प्लेयर है, चार गोल दो असिस्ट है, पूरी तरह से गोल असिस्ट करने में केपेबल है, फिलहाल के लिए जीएल पिक रहेंगे। लेकिन अगर आप एक बहुत बड़े रिस्क टेकर हैं तो मे भी इतना बड़ा रिस्क आप लेंगे नहीं वैसे, लेकिन कर सकते हैं बोबो या बर्बरूसेस में से किसी एक को ड्रॉप करके या गुडविन को ड्रॉप करके यंगी को पिक कर सकते हैं। तो ये कुछ एडिलेड की प्रोबेबल इलेवन थी, ऑलमोस्ट सभी मेन प्लेयर्स के बारे में मैंने बता दिया। ये कुछ स्टैट है, इनमें से कोई और बड़ा प्लेयर खेलता है जैसे मॉक, ज्यूरिच, ये दोनों के साथ साथ गोले बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इसके अलावा इनमें से कोई और प्लेयर खेलता है तो आप ये स्टेट देख के उसको अपनी टीम में पिक या इग्नोर जो भी करना है कर सकते हैं। प्रिडिक्शन में आता हूँ, फिलहाल जो मैं पहली जो प्रिडिक्शन है उसमें सिडनी को फेवर कर रहा हूँ, तो one nil narrow Sydney win, या दूसरी जो मेरी प्रिडिक्शन है वन वन ड्रॉ, दोनों टीम्स एक एक गोल स्कोर करेगी। तो ये दो मेरी प्रिडिक्शन है। अब इस मैच की जो फाइनल एसएल टीम है आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर जुड़ जाइए। रात को ucl फाइनल की भी आठ जीएल एक एसएल टीम में यही पोस्ट करने वाला हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram का, जरूर जुड़ जाइए।